ये यात्रा जिन उद्देश्यों को लेके है वो यही है कि जोड़ना है हमें धर्म के नाम पर, हमें जोड़ना है जो जातियों के नाम पर बांटा गया है, हमें जोड़ना है उन मुद्दों को लेकर के जिनको लेके लड़ाई है। और आप देखिए उसका बड़ा असर पड़ रहा है, जगह जगह तमाम जाति के लोग, तमाम धर्म के लोग आज आ रहे हैं, मिल रहे हैं, जुड़ रहे हैं। और इसकी सबसे बड़ी उपलब्धि यह है कि अयोध्या के जो मुख्य पुजारी हैं राम जन्मभूमि के, उन्होंने Rahul Gandhi की इस यात्रा को समर्थन दिया है और उन्होंने कहा है कि ये एक महान उद्देश्य की महान यात्रा है। तो आप एक चीज समझिए, भले ही मीडिया उसको नहीं सही से दिखाए, दूसरी चीजें हो, लेकिन सत्यता ये है कि इसका असर पड़ रहा है और इसका असर जो है निश्चित रूप से भविष्य में लोगों को बाध्य करेगा कि वो आकर के एक होकर के एकजुट हो। यदि नहीं होंगे तो वो अपना नुकसान कराएंगे, क्योंकि कांग्रेस का जो नुकसान होना था हो चुका, अब उसका बढ़ना है, घटना नहीं है। कांग्रेस के सबसे बुरे दिनों में भी वो 12 करोड़ वोट पाती है और जो लोग अपने सबसे अच्छे वोट पाते हैं अपने उसमें कैरियर में, तो वो भी आप देख लीजिए, वो भी उनके चौथाई तक नहीं होते हैं। तो आप इस चीज को समझिए कि जब कोई एक चौथाई खड़े होने की हैसियत में ना हो तो उस स्थिति में कहें फायदा उन्हीं सबको होगा जो आज डरे सहमे हैं, कोई ईडी के नाम पे, कोई सीबीआई के नाम पे, कोई किसी नाम पे। तो जो ये डरे सहमे लोग हैं, कम से कम इनका डर तो मिटेगा, आपको सर्व समाज को मौका मिलेगा। यह बड़ी चीज है। तो यह यात्रा उस डर को भगाने वाली है, उस नफरत को तोड़ने वाली है। इसलिए इस यात्रा का संदेश बहुत बड़ा है और इतना बड़ा संदेश है, यदि आप आज उसमें शामिल हुए तो कल आपको लाभ मिलेगा, यदि आज आप उससे दूर हुए तो कल जनता वही आपको धिक्कारेगी। और इसका उदाहरण मुझे लगता है शायद अरविंद भाई ने दिया था कि 2009 में कांग्रेस पार्टी कितनी सीटें मांग रही थी समझौता करने में, नहीं देने को तैयार थे, 2 सीटों का ही विवाद था और नहीं दिया, कांग्रेस 21 सीटें लेके आई थी। तो आप ये समझ लीजिए कि जब वो लग जाएगी कि हाँ चुनाव ही वो करना है, तो वो करने में सक्षम है। आज भी लोगों के जो है रगों में खून कांग्रेस का दौड़ रहा है और जो लोग खड़े हैं हर कोई कांग्रेस के एहसान तले दबा हुआ है, यह नहीं कह सकता है कि नहीं है। तो उस स्थिति में बस उसे उसका एहसास कराना है, तो इतनी सी बात है। तो इसलिए मैं समझता हूं कि जो मिलके चलेंगे वो फायदे में रहेंगे और उन्हीं को फायदा होगा। इससे इससे कांग्रेस को हो या ना हो, उन्हें फायदा होगा। तो वो अपने फायदे के लिए जुड़े, ना कि कांग्रेस के फायदे के लिए।
आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर।